Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज हम लोग देखेंगे स्पीडी बुक का साइंस डिजिटल फॉर्म में, जो कि jpsc, bpsc, ntpc, railway, इसके अलावा स्टेट पीसीएस और jssc, इसके साथ साथ ssc जैसे एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्ध होंगे। चूँकि जो स्पीडी बुक है वो डिजिटल फॉर्म में है, तो आपको पढ़ने में और देखने में भी काफ़ी आसानी होने वाली है और मज़ा आने वाला है। और आपको अगर साइंस टॉपिक वाइज देखना है तो आप हमारे playlist में जाकर देख सकते हैं। playlist का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं।
प्रश्न है,
गुर्दे की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक यूनिट है नेफ्रॉन्स। मानव जठर में प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलतम परिवेश है अम्लीय। खाद्य प्रोटीनों के दो सबसे समृद्ध जल स्रोत हैं सोयाबीन और मूंगफली। शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है थायराइड। आजकल दूध को संतुलित आहार नहीं माना जाता क्योंकि इसमें अभाव है आयरन और विटामिन सी का। वह अंग जिसमें पानी, वसा तथा विभिन्न अपचयन अवशिष्ट उत्सर्जित होते हैं वृक्क में। रक्त में नाइट्रोजनी अवशिष्ट जमा होने से अपना काम नहीं कर पाता वृक्क। द्रव्य जो
त्वचा की परत को जल के लिए अभेद्य बनाता है केराटिन।
मानवीय महिलाओं के प्रजननीय अंडाणु उत्पादन में कौन सा हार्मोन तेजी से वृद्धि करता है? Luteinising hormone. मानव के श्वेत रक्त कणों का व्यास होता है जीरो दशमलव जीरो जीरो सात किलोमीटर। रक्त के हीमोग्लोबिन के साथ अनुत्क्रमणीय संश्लिष्ट बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड और हीलियम का मिश्रण। इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है जिसका स्राव किया जाता है पैंक्रियाज स्थित लैंगरहैंस की दीपिका यानी अंतःस्रावी ग्रंथि द्वारा। गति प्रेरक का कार्य होता है यह हृदय स्पंदन को समंजित करता है। टेरामाइसिन जिस जीवाणु से तैयार की जाती है स्ट्रेप्टोकोकस रिमोसस। क्लोरोमाइसिटीन जिस जीवाणु से तैयार की जाती है उसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस वेनेजुएला। कैप्सिड जिन छोटी छोटी इकाइयों की बनी होती है उसे कहते हैं कैप्सोमियर। पादप विषाणु में न्यूक्लिक अम्ल पाया जाता है आरएनए में। कवक किस उपजगत में आते हैं? थैलोफाइटा में। गोबर में उगने वाले कवकों को क्या कहते हैं? कोप्रोफिलस कवक।
कवकों में संग्रहित भोजन होता है ग्लाइकोजन के रूप में। चाय तथा कॉफी का संगठन कैफीन होता है, एक मूत्रवर्धक है। मूत्र में सी ए प्लस प्लस का अधिक क्षरण होता है विटामिन डी की कमी के कारण। मांसपेशियों में पीड़ा का कारण है विटामिन सी की कमी। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी ट्वेल्व में। एक प्रकार का मिश्रित जीव है लाइकेन। पसीने का मुख्य उपयोग है शरीर का ताप नियंत्रित रखने में। मांसपेशियों में किस अम्ल के जमा होने से थकान का अनुभव होता है? लैक्टिक अम्ल के। कोलेस्ट्रॉल एक है स्टेरॉयड। वह रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून के थक्के का पता लगाने हेतु प्रयोग में लाया जाता है वह है सोडियम 24। मनुष्य के अंगों में से हानिकारक विकिरणों से सबसे कम सुप्रभाव्य अंग है मस्तिष्क। वृक्क किस पोषक तत्वों का अधिशेष भाग का निष्कासन करता है? शर्करा, अमीनो अम्ल आदि का। पेशी तंत्र संकुचन कभी-कभी बंद कर देते हैं क्योंकि ऐसा अधिक लैक्टिक अम्ल जमा होने के कारण होता है। जिगर में प्रोथ्रोम्बिन नामक पदार्थ के निर्माण में भाग लेता है रक्त स्रावरोधी पदार्थ। मूत्र का सापेक्षिक घनत्व होता है जल से अधिक। वसाएं होती है जल में अघुलनशील। रुधिर स्कंदन में प्रभावी विटामिन है विटामिन के। सीमेंट और अस्थियां दोनों में ही विद्यमान होने वाला तत्व है कैल्शियम। केराटिन प्रोटीन शरीर में पाया जाता है बालों और त्वचा में। सामान्य व्यक्ति का सामर्थ्य होता है जीरो दशमलव जीरो जीरो पाँच से एक दशमलव जीरो अश्व शक्ति तक। लाइपेज का स्राव मुख्यतः होता है अग्नाशय से। वह तत्व जो मानव जाति में प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता है सीसा। वह जैविक यौगिक जिसके प्रयोग द्वारा अपघटन की प्रक्रिया को किण्वन कहते हैं प्रकिण्व यानी एंजाइम। डीएनए का मूल मात्रक है न्यूक्लियोटाइड्स। पौधों में भोज्य पदार्थों का परिवहन करता है फ्लोएम।
पौधों की पत्तियों में पाया जाने वाला अति सूक्ष्म छिद्र होता है स्टोमेटा। पौधों में गैसों का विनिमय होता है स्टोमेटा से। परागण मुख्य रूप से होता है हवा, पानी और कीटों द्वारा। पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एच रीटर ने सन अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में किया था। वर्णांधता की खोज की थी होर्नर ने। तंत्रिका कोशिका की लंबाई होती है नब्बे सेंटीमीटर। शरीर में वह स्थान जहां पीयूष ग्रंथि स्थित होती है मस्तिष्क के आधार में। गुणसूत्र रहते हैं कोशिका के केंद्र में। तंत्रिका तंत्र का वह भाग जो आंतरिक अंगों की क्रियाओं को नियंत्रित करता है मेडुला ओब्लांगेटा कहलाता है। जीन की कार्यात्मक इकाई को कहते हैं सिस्ट्रॉन। टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ है पात्र निषेचन और फिर गर्भाशय में प्रतिरोपण। कोशिका गतिविधियां नियंत्रित की जाती है न्यूक्लियस द्वारा। अनुवांशिकी किसकी इकाई है? जीन की। तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई है न्यूरॉन। हमारे शरीर की वह कोशिकाएं जिनमें सबसे कम पुनर्योजी शक्ति होती है मस्तिष्क कोशिकाएं। आधुनिक अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है वेटसन को। अपरा कोशिका सहायक होता है पोषण के अलावा श्वसन तथा उत्सर्जन में। कोशिकाओं में तत्कालीन ऊर्जा उत्पादन के लिए लिया जाता है विटामिन सी। पेप्सिन एंजाइम भोजन के प्रोटीन को बदल देता है पेप्टॉन तथा पॉलीपेप्टाइड में। Centre for DNA fingerprint and diagnostic CDFD अवस्थित है हैदराबाद में। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया था आर्थर कॉनबर्गर ने। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज की थी अल्टमैन ने। जीवधारियों की संरचना तथा कार्यात्मक इकाई को कहा जाता है कोशिका। रॉबर्ट हुक द्वारा कोशिका की खोज हुई सन उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। रॉबर्ट हुक पुस्तक का नाम है माइक्रोग्राफिया। साधारणतः कोशिकाओं का व्यास होता है 12 mm से 100 mm तक। किसने कहा है कि जीवद्रव्य जीवन की भौतिक आधारशिला है? हेक्सले ने। किस वैज्ञानिक ने जीवद्रव्य को सर्वप्रथम जीवद्रव्य का नाम दिया? पुरकिंजे ने। असूत्री विभाजन किस प्रकार की कोशिकाओं में होता है? अविकसित कोशिकाओं में।
सूत्री विभाजन की खोज की थी डब्ल्यू फ्लेमिंग ने। क्रोमैटिन जाल के छोटे छोटे टुकड़ों को कहते हैं गुणसूत्र। अर्धसूत्री विभाजन में कोश का विभाजन होता है दो बार। गुणसूत्र का क्रोमोसोम नामकरण दिया डब्ल्यू वाल्डेयर ने। गुणसूत्र कोशिका के किस भाग में पाए जाते हैं? केंद्रक में। जीन की आधुनिक विचारधारा प्रस्तुत की एस बेंडर ने। आधुनिक विचारधारा के अनुसार जीन के तीन भाग हैं, सिस्ट्रॉन, म्यूटॉन, रेकॉन। जीन के कार्य की इकाई है सिस्ट्रॉन। म्यूटॉन है उत्परिवर्तन की इकाई। रंगों के आधार पर लवकों को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है? तीन। टमाटर में वर्णक पाया जाता है लाइकोपिन। गाजर में वर्णी लवक पाया जाता है कैरोटीन। चुकंदर में वर्णी लवक पाया जाता है बीटानिन। सागोपाम कहा जाता है साइकस को। सेंड्रस का तेल निकाला जाता है देवदार की लकड़ी से। स्याही बनाने में काम आने वाला टेनिन प्राप्त होता है सूखा थ्यूजा नामक पौधे से। समुद्री शैवाल में होते हैं आयोडाइड। लेमिनेरिया है एक समुद्री शैवाल। अल्कोहल उद्योग में प्रयुक्त कवक है खमीर यानी ईस्ट। हड्डी का प्रयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है क्योंकि इसमें पौधा पोषक तत्व होता है फास्फोरस। वृक्ष के तनों में रहने वाले प्राणियों को कहा जाता है वृक्षवासी। सामान्यतः प्रयोग किया जाने वाला मसाला लौंग प्राप्त होता है पुष्पकली से। पुष्प का वह भाग जिसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण किया जाता है बाह्य दलपुंज होता है। वृक्ष वलयों की संगणना द्वारा वृक्षों की आयु का आकलन करना कहलाता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी। वह फल जिसमें असली फल भी है और दिखावटी फल भी मौजूद है, काजू।
जिस फल के बनाने में अंडाशय के अलावा पुष्प के अन्य भाग सहायता करते हैं उसे कहते हैं असत्य फल।
और हाँ गाइज, लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दें और किसी भी तरह के सुझाव और विचार के लिए हमें कमेंट करके बताएं। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को ज़रूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।